Arithmetic progressions exercise 5.3। अब करेंगे इस एक्सरसाइज का last question, question number 20। Question पढ़ते हैं। In a potato race a bucket is placed at the starting point which is 5 metre from the first potato. देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में एक potato race के बारे में बताया कि एक potato race में bucket स्टार्टिंग में रख दी, स्टार्टिंग पॉइंट पर रख दी bucket जो कि 5 मीटर दूर है फ्रॉम द first potato, जहां पहला potato रखेंगे उससे 5 मीटर पहले है, ठीक है। उसके आगे बढ़ते हैं, and the other potatoes are placed 3 metre apart in straight line. अब straight line में ही बाकी के जो दूसरे potatoes हैं वो रखें 3-3 मीटर की दूरी पर, जैसे कि पहला potato 5 मीटर पर है, फिर नेक्स्ट potato जो होगा उसके 3 मीटर बाद है, फिर अगला फिर 3 मीटर बाद है, फिर अगला फिर 3 मीटर के बाद है, इस तरह से। देयर आर 10 potatoes, तो टोटल जो potatoes हैं वो 10 है, ठीक है। तो यहाँ पर एन की वैल्यू जो होने वाली है वो 10 होने वाली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A competitor start from the bucket, picks up the nearest potato, runs back with it, drops it in the bucket. अब देखिए एक competitor को क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट करना है, यहाँ से आलू यानी potato उठाना है, bucket में डालना है, फिर आगे बढ़ना है, फिर नेक्स्ट आलू जहाँ होगा, नेक्स्ट potato जहाँ होगा, फिर वापस आके उसको bucket में डालना है, ठीक है। इसी तरह से उसे कंटिन्यू करना है जब तक कि सारे potatoes bucket में ना आ जाएं। What is the total distance the competitor has to run. अब हमें यहाँ पता करना है कि इस competitor ने कितनी total distance रन करी, ठीक है। चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को, बहुत ही आसान एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप देखिए जरा इसको समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर है ये bucket, जब एक कोई competitor यहाँ से 5 मीटर पर दौड़ेगा, यहाँ 5 मीटर है, यहाँ से जाएगा, potato उठाएगा, वापस इसमें डालेगा। तो पहली बार जो इसने distance कवर करी कितनी, यहाँ से यहाँ तक 5, फिर लौटने में भी 5, यानी 5 प्लस 5 कितनी हो गई 10, टोटल होगी 5 प्लस 5 कितनी 10 मीटर। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, फिर यहाँ से वापस यहाँ तक गया, कहाँ, यहाँ तो potato है नहीं, यहाँ तक गया, तो 5 प्लस 3 8 हो गया, और लौटने में भी 8, यानी 8 जाने की और 8 आने की। चलो मैं इस बार ना ब्रैकेट में लिख देता हूँ, 8 जाने का और 8 आने का, ठीक है, ये हो जाएगा। फिर नेक्स्ट बार में फिर ये यहाँ तक जाएगा, 5 तो ये थी, यहाँ पर नहीं है potato, यहाँ पर भी नहीं है, फिर आगे तक जाएगा, यानी कि यहाँ तक जाएगा, तो 5 प्लस 3 प्लस 3 कितना हो जाएगा, 5 प्लस 3 और 3 6, 6 और 5 11, 11 जाने का और 11 ही यहाँ पर जब डाल के आएगा, एक बार तो डाला 11 मीटर, फिर वापस आएगा फिर से 11 मीटर, यानी 11 प्लस 11 हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से ये हो जाएगा थर्ड। इसी तरह से ये चलता रहेगा, ठीक है। लास्ट यानी कि 10 potato है इसमें, तो एन इक्वल टू हो जाएगा 10। तो यहाँ पर इस एपी में देखो एपी बनेगी कि नहीं, पहले एक बार इसको चेक कर लेते हैं। जो एपी में फर्स्ट यानी जो ये सीक्वेंस ऑफ नंबर्स होगा उसमें फर्स्ट नंबर होगा 10, फिर 8 प्लस 8 कितना 16, फिर 11 प्लस 11 कितना हो जाएगा 22। इस तरह से ये हमारी एपी बनेगी। क्यों, देखो 10 और 16 में कितने का अंतर है, यानी कि डिफरेंस कितना, 16 माइनस 10 6 का, 22 माइनस 16 6 का, ठीक है। इस तरह से इस एपी में ए यानी फर्स्ट टर्म हो जाएगा 10 और जो डी डिफरेंस कितना हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस टेन सिक्स हो जाएगा। और लास्ट टर्म हम यहाँ पे पता कर लेंगे, ए एन हमें पता नहीं है। चलो अब क्या करना हमें एस एन पता करना, हमें सम पता करना ना, तो S N equal to question mark और एन दे रखा है टेन, ठीक है। चलो अब यहाँ पे सम का फॉर्मूला लगा देंगे। तो सम का फॉर्मूला होता है S N equal to N upon two, two A plus N minus one into D, ठीक है। एन कितना है टेन, तो ten upon two, two into A, A यानी कि फर्स्ट टर्म कितना है टेन, तो two into ten plus N कितना है दस, तो दस माइनस वन कितना हो जाएगा प्लस ए, दस माइनस वन नाइन और इंटू डी, डी कितना है सिक्स, ठीक है। चलो सॉल्व कर देते हैं, टू फाइव या टेन, यहाँ क्या बचेगा फाइव, ब्रैकेट में टू टेन या ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर, सॉल्व कर देंगे फाइव और इन दोनों को जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा सेवेंटी फोर, ठीक है। Fifty four plus twenty seventy four, multiply कर देंगे फाइव फोर या twenty, two carry five seven thirty five, thirty five और टू कितना हो जाएगा thirty seven, three seventy metre, ये हो जाएगी उस competitor के द्वारा distance कवर की। चलिए ये था इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप कि इस चैप्टर के आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आपको फिर भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.